नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। टी सीरीज के मालिक रहे गुलशन कुमार की हत्या में आरोपी अब्दुल रऊफ ने सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर की थी। अब्दुल रऊफ को 2002 में मुंबई की निचली अदालत ने उम्र कैद की सज़ा सुनाई थी। बॉम्बे हाई कोर्ट ने भी सज़ा को बरकरार रखा था। अब्दुल रऊफ ने इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी। अब सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र सरकार को इस संबंध में नोटिस जारी किया है। इसके पहले सुप्रीम कोर्ट ने केस में अन्य आरोपी अब्दुल रशीद की याचिका पर महाराष्ट्र सरकार से नोटिस मांगा था। अब्दुल रशीद को निचली अदालत ने बरी कर दिया था। हालांकि बॉम्बे हाईकोर्ट ने इस फैसले को भी पलट दिया था। जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस दीपांकर दत्ता की बेंच ने अब्दुल रऊफ की दायर याचिका पर महाराष्ट्र सरकार से जवाब मांगा है। 12 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे को मुंबई के साउथ अंधेरी इलाके में एक मंदिर के बाहर गुलशन कुमार की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। इस हत्या में अंडरवर्ल्ड डॉन अबू सलेम का नाम सामने आया था। अबू सलेम के कहने पर दो भाइयों अब्दुल रऊफ और अब्दुल रशीद ने इस घटना को अंजाम दिया था। अब्दुल रऊफ को मुंबई सेशंस कोर्ट ने अप्रैल 2002 में उम्र कैद की सज़ा सुनाई। 2009 में वो जेल से अपने परिवार से मिलने के लिए पैरोल पर बाहर आया, लेकिन पैरोल खत्म होने से पहले ही वो बांग्लादेश भाग गया। वहां वो फर्जी पासपोर्ट केस में जेल में रहा। इसके बाद उसे 2016 में वापस भारत लाया गया। यहां आने के बाद उसने सेशंस कोर्ट के फैसले को चुनौती देते हुए 2021 में बॉम्बे हाईकोर्ट में याचिका दायर की। हालांकि उसे यहां भी राहत नहीं मिली। कोर्ट ने उसकी सज़ा बरकरार रखी है। हाईकोर्ट ने टिप्पणी करते हुए कहा कि अब्दुल रऊफ किसी तरह की उदारता का हकदार नहीं है, क्योंकि वो पहले भी पैरोल के बहाने बांग्लादेश भाग चुका है। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।